तो अभी कल जो मैंने वीडियो बनाई थी joker fox के ऊपर, उस पर इतने सारे कमेंट्स थे alok वर्सेस जोकर को लेके कि मैंने सोचा कि इस चीज़ को कवर कर लेना चाहिए अपनी नेक्स्ट वीडियो में ही। मतलब हमारे इंडिया से भी एक ऐसा प्लेयर निकल के आ रहा है जो joker fox जैसे प्लेयर को टक्कर भी दे रहा है और हरा भी रहा है। अब देखो, alok और joker fox के दो मैचेस हुए थे और मैंने alok से पर्सनली बात करके उससे दूसरे मैच का भी पीओवी ले लिया और उसमें से मैं आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाने वाला हूँ। एक्चुअली यार joker fox जैसा भी प्लेयर है ना जो, उसको पेलने के लिए भी किस तरीके की स्ट्रैटेजीज यूज करनी पड़ती है, कितना स्मार्ट होना पड़ता है, कितना तेज होना पड़ता है, बहुत सारी चीजें आपको सीखने को मिलेंगी। तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकवास के। तो सोचो तुम वन we one कर रहे हो एक प्लेयर के अगेंस्ट और वो ऐसी हरकतें करता है। यहाँ तुम पीक्स पे फोकस करो तो देखोगे तुम्हें कोई ओपनिंग ही नहीं दे रहा है joker fox यहाँ पे। और इवन जो लाइन ऑफ फायर है वो कितना ज्यादा सटीक चल रहा था, ये भी नहीं कि जस्ट ऐसी छोटी मोटी पीक्स करने से मतलब हो जिससे बस सामने वाला डर जाए, एम चाहे किधर भी जा रहा हो, उनका एम भी पूरा सटीक चल रहा था। और ये सब चीजों के साथ साथ तुम्हारे ओपोनेंट के रिफ्लेक्सेस भी कुछ ऐसे हों।
First point for the red team.
और केवल रिफ्लेक्सेस नहीं, स्पीड देखने के लिए भी यहाँ पे देखो alok को इस बॉक्स पे चढ़ने में कितना ज्यादा टाइम लग रहा है, और यहीं पे जब joker fox करता है तो देखो ये joker fox इतना ज्यादा क्विक है इन सब चीजों में भी कि यहाँ alok राइट साइड में फायर ही कर रहा था और इतनी सी देर में ही वो ऊपर चढ़ भी गया और उसने शॉट्स मारने भी शुरू कर दिए कि alok भी कंफ्यूज हो गया और उसको भी डैमेज पड़ा। जहां alok आगे जा रहा था उसको एकदम से डायरेक्शन बदलनी पड़ी, पीछे जाना पड़ा और उसका एम भी उसको एकदम से फ्लिक मारना पड़ा जोकर के ऊपर। और एक बहुत जरूरी चीज जो यहाँ पे हमें नोट करनी पड़ेगी वो है alok का पिंग, जो कि joker fox के सर्वर में खेलने की वजह से वन फिफ्टी सिक्सटी चल रहा था, जिसकी वजह से alok को पैसिव खेलना पड़ रहा था बहुत ज्यादा। अब सामने वाला इतना ज्यादा तेज है तो alok ने इस चीज को काउंटर करने के लिए देखो किस तरीके की चीजें यूज करी। अभी देखो alok ने यहाँ पे जाके फायर करा लेफ्ट में जाते हुए और एक सेकंड का पॉज लिया और इस तरफ रैंप पे जाके खड़ा हो गया और यहाँ से फायर करना शुरू करा, जिससे joker fox कंफ्यूज हो गया। और एक गोली मारते ही alok तुरंत राइट साइड में चला गया और joker fox उसे वापस उस रैंप पे अभी एक्सपेक्ट कर रहा है और यहाँ पे पीक खोल के इंतजार करने लग गया, फिर से उसको प्री फायर में लेने की कोशिश करी। इन चीजों में alok का गेम बहुत ज्यादा स्ट्रांग है क्योंकि ये बहुत अच्छे से कंफ्यूज करता है सामने वाले ओपोनेंट को और उसको उसका माइंड प्रेडिक्ट करके मारता है। अब इसके बाद alok की पोजीशन joker fox को बहुत अच्छे से पता है। alok यहाँ पे ट्राई करता है प्री फायर में लेने का, लेकिन joker fox नहीं आता है। अब यहाँ पे पीक गेम देखो alok का कितना ज्यादा स्ट्रांग है कि दोनों एक एक गोली कनेक्ट करके यहाँ पे रुक जाते हैं। और alok की ये स्ट्रैटेजी देखो, एकदम पीछे जाता है लेफ्ट में हल्का सा और रुक जाता है, धीरे धीरे जाता है। joker fox एक दो शॉट्स कनेक्ट करता है। अब जब joker fox को लगता है कि ये वहां पे नहीं गया है तब जाके alok पीछे भागता है और जंप शॉट देकर फायर करता है, राइट साइड में आ जाता है एकदम से। और joker fox इतना तगड़े तरीके से कंफ्यूज होता है इस चीज से कि joker fox अब भी लेफ्ट साइड में ही फायर कर रहा है। पीक निकाल के alok यहाँ पे शॉट्स कनेक्ट करता है। अब alok का टाइम है रश करने का, तो देखो क्या होता है।
joker fox की जंप की टाइमिंग देखो, जैसे ही आलोक ने फायर करके हल्का सा राइट साइड की तरफ जा रहा था वैसे ही जंप लिया, उसको एकदम से कंफ्यूज करा और सारे शॉट्स कनेक्ट कर दिया। आलोक को कोई मौका ही नहीं दिया मारने का। और ये सब भी तब जब आलोक का अपर हैंड था फाइट में। अभी ये देखो इतना ज्यादा इवनली मैच थे दोनों के दोनों प्लेयर्स। पहले आलोक ने यहाँ पे डैमेज खा लिया तो इंगेज कर रहा है, थोड़ा सा आगे आने की कोशिश करता है जोकर, लेकिन पूरा फाइट में अंधा पुश नहीं कर पाता है। यहाँ पे आलोक हील हो जाता है। अब इसके कुछ देर के बाद में ही जब आलोक उसको डैमेज दे देता है, कुछ सेकंड्स में ही रोल्स रिवर्स हो गए। यहाँ पे joker fox ऊपर है, उसको डैमेज पड़ा हुआ है, लेकिन आलोक इस बार पुश नहीं कर पा रहा है अंधा। इनका यही चक्रव्यूह सा चलता रहता है बहुत देर तक। जिसके बाद यहाँ पे देखो आलोक की स्ट्रैटेजी, राइट साइड में गया, उसके बाद में टर्न लिया, लेफ्ट साइड में एक कदम चल के जिगल देने लग गया, जिससे कि फुटस्टेप साउंड आया। joker fox कंफ्यूज हो गया, उसको लगा आलोक लेफ्ट साइड में है और joker fox पूरा राइट साइड में इतना बाहर आ गया कवर के। इन चीजों में आलोक का गेम बहुत स्ट्रॉन्ग है कि joker fox जैसे प्लेयर्स को वो ऑफ गार्ड पकड़ लेता है, उन्हें तक कंफ्यूज करके इतना सारा डैमेज देके अपर हैंड गेन कर लेता है फाइट्स में। और ये मैच बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग इसलिए भी था क्योंकि आलोक को यहाँ पे डीसिंग बहुत ज्यादा पड़ रहा था और उसका जो एक और बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है जो कि उसके पीक्स और कवर को यूटिलाइज कर पाना, वो ये कर ही नहीं पा रहा था इस मैच में डीसिंग की वजह से। तो ये सब चीजों के चलते हुए आलोक को मेनली रिलाई करना पड़ रहा था अपने गेम सेंस के ऊपर। और जहाँ पे joker fox की स्पीड को बीट कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल था, वहीं पे गेम सेंस में आलोक ने joker fox को काफी बार बीट करा। जैसे कि यहीं पे आप एग्जाम्पल देख लो, राइट साइड में जाने के बाद में एकदम से लेफ्ट साइड गया, फिर से जिगल दिया और एकदम से जंप लेके राइट साइड में आ गया, जिससे joker fox फिर से पूरा ओपन में एकदम खुला पकड़ा गया। फिर से फाइट एंगेज हुई, शॉट्स ट्रेड हुए, लकी किल जरूर मिला आलोक को, लेकिन यहाँ पे गेम सेंस में बीट करा आलोक ने, जिससे वो एक छोटा सा अपर हैंड अपने डिसएडवांटेजेस के ऊपर गेन कर पा रहा था। अब जैसे कंटेनर के पास वाली फाइट हो गई, यहाँ पे देखना किस तरीके से आलोक कंफ्यूज करेगा। फिर से बार बार जिगल देना जिगल देना, फिर हल्का सा लेफ्ट की तरफ मूवमेंट देना, फिर राइट में जाके जंप लेके फिर से कंफ्यूज कर देना। लेकिन फिर भी यार joker fox एक बीस्ट है भाई, इतना डैमेज खाने के बाद में भी ऐसी सिचुएशन में भी इतना सारा डैमेज आलोक को दे गया। और जब joker fox प्रेडिक्ट कर लेता था तो वो ऐसे मारता था कुछ, जहां पूरा राइट जाने के बजाय हल्का सा राइट गया और बैठ के एक जगह पे फायर करने लग गया। इतनी ज्यादा क्लोज फाइट्स में बंदों का फोकस पूरा GYROSCOPE घुमाने पे हो जाता है और वो क्राउच भी नहीं करते हैं, वो एक ही पोजीशन में भागते चले जाते हैं, जिन केसेस में काफी बार उनका ओपोनेंट उनको ट्रेस कर लेता है। लेकिन ऐसे में तुम पूरा राइट जाने के बजाय थोड़ा सा राइट जाओ और एक जगह बैठ जाओ, क्राउच भी कर लिया और रुक भी गए तुम, और तब मारने लग जाओगे तो बहुत ज्यादा कम चांसेस होंगे ओपोनेंट के तुम्हें प्रोडिक्ट कर पाने के। और टाइम भी इतना कम होगा उसके पास में कि जब तक वो रियलाइज करेगा तुम उसको मार भी दोगे, जैसा एग्जैक्टली यहाँ पे आलोक के साथ हुआ। और आलोक को यहाँ पे ऐसी स्ट्रैटेजी यूज करनी पड़ रही थी जो क्लासिक में कोई सोच भी नहीं सकता है। अब जैसे केवल एक गोली यहाँ पे कनेक्ट करी तो बक्से पे वेट करने के बजाय हल्का सा राइट गया, जैसे ही उसको लगा कि joker fox लेफ्ट में होगा, पूरा लेफ्ट में यहाँ पे जंप दे के उसको फिर से ओपन में पकड़ लिया। और अब आलोक इतना ज्यादा आगे कवर में आ चुका था कि joker fox यहाँ पे कवर यूज कर ही नहीं सकता था और उसको पूरा प्री फायर में लेके चला गया वो। और इन दोनों का इस मैच से पहले जो मैच हुआ था ना, उसमें से कुछ क्लिप्स दिखाता हूँ जिससे आपको पता चलेगा क्यों इतना ज्यादा उसके सामने पैसिव खेलना पड़ रहा था आलोक को। अभी इनकी यहाँ से फाइट चल रही थी जहां से joker fox को फिर से ऑफ गार्ड पकड़ता है आलोक, और देखो क्या होता है। एक बार रिएक्शन स्पीड देखो यहाँ पे joker fox की, वो भी तब जब आलोक को पोजीशन बहुत अच्छे से पता थी और joker fox यहाँ पे कंफ्यूज था, कितनी जल्दी उसने देखा, कितनी जल्दी रिएक्ट करके कितना सारा डैमेज भी दे दिया। joker fox आलोक को कंफ्यूज होने के बाद भी कैपिटलाइज करने का मौका नहीं दे रहा था पूरी तरीके से कि वो पॉइंट ले जाए। उसके बाद में भी उससे पूरी मेहनत करवाता था, अच्छा खासा डैमेज उसको दे के जाता था और इतना ज्यादा ध्यान रख के अप्रोच करना पड़ रहा था आलोक को भी कि अगर वो हल्का सा भी एम मिस करता तो ऐसा होता। यहाँ पे joker fox की लास्ट पोजीशन कंटेनर के अंदर थी और यहाँ पे आलोक ने जैसे ही शॉट्स मारे उसको लगा कि वो कंटेनर के अंदर गया है, लेकिन वो जैसे ही आगे गया पुश करने के लिए तो उसका देखो क्रॉसर राइट साइड की तरफ था, लेकिन joker fox ने इतना भी मौका नहीं दिया कि वो एक सेकंड भी लगा पाए उसको संभालने के लिए। फिर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फाइट थी ये। अभी यहाँ पे आलोक ने भी अच्छा खासा डैमेज दे दिया था, लेकिन joker fox की स्ट्रैटेजी देखना है यहाँ। इस मोमेंट पे आलोक को कंफ्यूज करने के लिए joker fox ने यहाँ पे जंप भी नहीं लगाई, क्योंकि जंप करता तो ट्रेस हो जाता, तो बहुत प्यार से नीचे ड्रॉप कर गया, जिससे कि एक तो इसके शॉट्स भी नहीं बिगड़े ज्यादा और आलोक कितना ज्यादा कंफ्यूज हो गया था, क्योंकि ऐसे कितनी सारी फाइट्स तुमने सोचो ऐसे ली होगी जहाँ पे हाई ग्राउंड से सीधा तुम्हारे ऊपर बंदा गिर जाए, कूदे भी नहीं, तुम्हारे मुंह पे ही गिर जाए सीधा, और वो भी तब जब तुम इंडिया के नंबर वन प्लेयर हो टीडीएम के। बट सबसे इंटरेस्टिंग चीज इसमें यह है कि सामने वाला इतना तेज था फिर भी आलोक ने उसके साथ में कीप अप किया। joker fox की इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग पीक्स होने के बाद में भी ऐसी ऐसी सिचुएशंस क्रिएट करी जहां पे पीक बैटल में भी उसने अपर हैंड गेन करा, वहां पे भी हेडशॉट्स और अच्छे खासे शॉट्स कनेक्ट करे, फिर कंफ्यूज करा इस तरीके से, अच्छा खासा डैमेज दिया, ऐसी ऐसी सिचुएशंस क्रिएट करी कि joker fox को भी फाइट छोड़ के बीच में से भागना पड़ रहा था। और ये वीडियो स्पेसिफिकली उस पर्पज से भी बनाई गई है कि कितना ज्यादा दिमाग लगता है, कितनी सारी स्किल्स लगती हैं टीडीएम वाले मैचेस में भी। और ये सब देखकर भी बहुत ज्यादा अच्छा लगता है कि टीडीएम कम्युनिटी से भी, इंडिया से भी, वर्ल्ड से भी बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स इमर्ज कर रहे हैं जिसको बहुत सारे लोग देख रहे हैं। तो हमारे टीडीएम सिनेरियो पे तुम्हारे क्या विचार है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और कोई प्लेयर या ऐसा स्पेसिफिक मैच है जिसको तुम चाहते हो कि मैं कवर करूं इस तरीके से तो उसमें भी मेरे को जरूर से बताना, और लोटस थ्री सिक्सटी फाइव को जरूर से चेकआउट करना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।